हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको पढ़ाऊंगा Indian financial system part two. कल मैंने एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दी थी, अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले जाकर वो वीडियो देख लीजिए, उसके बाद ये वीडियो देखिएगा तो आपको अच्छे से समझ आएगा। थोड़ा मैं जल्दी जल्दी बता देता हूँ कल हमने क्या पढ़ा था। कल हमने एक डेफिनेशन पढ़ी थी financial system क्या होता है, फिर हमने ये पढ़ा था कि system क्या होता है, system अप्रोच क्या होती है, और फिर हमने पढ़े थे types, types of financial system, that is formal financial system और इनफॉर्मल financial system. तो आज हमने पढ़ने financial system के components. components के बारे में कल भी हमने थोड़ा पढ़ा था, शायद आपने उसके बारे में ध्यान नहीं दिया होगा। हमने कहा था कि financial system में वेरियस पार्ट्स कौन से होते हैं, वेरियस सब सिस्टम्स कौन से होते हैं या components कौन से होते हैं, institutions, markets, instruments and services. तो अब ये चार चीज़ें हमने इंस्टीट्यूशन, मार्केट्स, इंस्ट्रूमेंट्स और सर्विसेज डिटेल में पढ़नी है, और फर्दर जो जो हम आगे जाएंगे तो ये चीज़ें और और डिटेल में आती जाएंगी। ठीक है, कुछ चीज़ चीज़ों की फाइनेंस में हमें थोड़ा बहुत जैसे शेयर्स, बॉन्ड्स वगैरह वो हम बहुत लेट पढ़ेंगे, पर उनका अभी से आपको उनके बारे में थोड़ी थोड़ी इंट्रोडक्शन में देता रहूँगा। तो आज हमने पढ़ने हैं components of formal formal financial system, क्योंकि इनफॉर्मल तो हमने स्टडी करना नहीं है। इनफॉर्मल अनरेगुलेटेड अनऑर्गेनाइज होता है तो उसके बारे में हमने स्टडी नहीं करना। तो हमने फॉर्मल financial system करना है और उसके components होते हैं क्या, पहला components आ गया इंस्टीट्यूशन, तो financial इंस्टीट्यूशन। अब ये क्या होते हैं financial इंस्टीट्यूशंस, एक सिंपल एग्जांपल दूंगा, जैसे बैंक की एग्जांपल कल दी थी, वही बैंक, बैंक एक financial इंस्टीट्यूशन भी है, तो उसी की एग्जांपल देता हूँ। ये इंटरमीडिएट होते हैं, मतलब लिंक का काम करते हैं, किस किस के बीच, सेवर्स के बीच। सेवर्स से ये जो मनी है जो वो इकट्ठा करते हैं, मोबिलाइज करते हैं उनकी सेविंग्स को, क्योंकि सेवर तो बैंक में डिपॉजिट करते हैं तो उनसे ये मोबिलाइज करते हैं। कैसे मोबिलाइज करते हैं, उनको इंटरेस्ट रेट हाई रखेंगे या जितना भी रखेंगे इंटरेस्ट दे देंगे डिपॉजिट्स पे, तो उस जरिए से लोग क्या करेंगे, अपनी जो सेविंग होगी वो अपने पास रखने से बेहतर समझेंगे कि उसको बैंक्स में जाके जमा करवाएं, क्योंकि बैंक्स उनको इंटरेस्ट देगी। और फिर ये क्या करते हैं, आगे उनको एलोकेट करते हैं, मतलब लोन देते हैं बैंक्स किसको, उन लोगों को जो बारोवर्स होते हैं जिन्हें लोन की ज़रूरत होती है। इसके बारे में हमने कल भी पढ़ा था। तो financial इंस्टीट्यूशन क्या है, ये इंटरमीडिएरी का काम करते हैं। जैसे बैंक एक एग्जाम्पल है financial इंस्टीट्यूशन की। अब financial इंस्टीट्यूशन को हम क्लासीफाई कर सकते हैं दो टाइप्स में, एक तो बैंकिंग, जैसे मैंने अभी एग्जांपल दी, तो बैंकिंग financial इंस्टीट्यूशन, और एक हो गए नॉन बैंकिंग financial इंस्टीट्यूशन। ठीक है, तो ये क्या होते हैं बैंकिंग एंड नॉन बैंकिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको समझना, इस पे क्वेश्चन भी आ सकता है और बहुत इंपॉर्टेंट है। एक सिंपल स्टेटमेंट है, ये समझ आ जाए तो सब चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। बैंक्स जो होते हैं वो दोनों चीज़ होते हैं, क्या क्रिएटर भी होते हैं और परवेयर्स भी होते हैं। किसके? क्रेडिट के। यानी कि वो क्रेडिट को, वो जो लोन होता है उसको क्रिएट भी करते हैं और स्प्रेड भी करते हैं और उसको मतलब आगे बारोवर्स को लोन देते भी हैं। जबकि नॉन बैंकिंग financial इंस्टीट्यूशन सिर्फ और सिर्फ क्या करते हैं, लोन देते हैं, परवेयर्स लोन स्प्रेड करते हैं, लोन क्रिएट नहीं करते। तो बैंक्स, ये चीज़ क्लियर हो जाएगी कि बैंक्स दो काम करती हैं। एक तो बैंकिंग financial इंस्टीट्यूशन दो काम के होते हैं, एक तो क्रिएट भी करते हैं लोन और लोन देते भी हैं, और जो नॉन बैंकिंग financial इंस्टीट्यूशन है वो सिर्फ लोन देते हैं, क्रिएट नहीं करते। तो अब ये सवाल आता है कि ये लोन क्रिएट करना क्या होता है। लोन देना तो समझ में आता है कि कोई बैंक से लोन लेने गया तो बैंक ने दे दिया, बट लोन क्रिएट करना क्या होता है, तो यही चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो ये हम स्टडी करेंगे आज की इस वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, मिसाल के तौर पे आप एक बारोवर, एक डिपॉजिटर ले लीजिए जिसके पास हज़ार रुपया है, वो सरप्लस है और वो अपनी इस हज़ार रुपये को बैंक में जाके डिपॉजिट करना चाहता है। वो एक बैंक के पास जाता है और वहाँ पे अपना अकाउंट खोलता है अपने नाम पे। इसका नाम था ए और इसने अपना अकाउंट खोला ए के नाम पे, इस बैंक में अपना अकाउंट खोल दिया और हज़ार रुपया इसने क्या कर दिया, डिपॉजिट। तो इस अकाउंट के आगे बैंक लिख देगी कि हज़ार रुपया इसका डिपॉजिट हो चुका है और उसको एक चेक बुक दे देगी जिस पे लिखा होगा तेरह हजार रुपया हमारे पास जमा हो गया है। तो अब देखिए, इसके पास तो सिर्फ चेक बुक रही, पैसा किसके पास आया, बैंक के पास। तो अब बैंक क्या करती है, बैंक्स जो होती है ना, देखिए वो उनको बहुत एफिशिएंटली एलोकेट करना पड़ता है। ये हम, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि बैंक्स जब एलोकेट करती हैं फंड्स को तो बहुत एफिशिएंट मैनर में करती हैं। एफिशिएंसी यहाँ पे बहुत, वरना बैंक्स फेल हो जाएंगी, ठीक है। तो ये क्या है कि देखिए हज़ार रुपया बैंक के पास आया, अब इसने ये जो डिपॉजिटर है ये कभी वापस, इसकी कोई टर्म होगी कितने दिनों के लिए ये पैसा जमा करवाया तब तक नहीं निकाल पाएगा। अगर डिमांड मतलब करंट अकाउंट में डाला है तो तब भी बैंक्स जो हैं वो ये सोच, ये अज्यूम करके चलती हैं कि ऐसा तो नहीं हो सकता यार कि एक ही दिन आए और पूरे का पूरा हज़ार रुपया मांग ले तो हम ना दे पाए। वो हो सकता है एक दिन पाँच मांगे, दूसरे दिन उसको दस रुपये ज़रूरत हो, तीसरे दिन बीस रुपये, ऐसे ज़रूरत हो। ज़रूरी नहीं है कि एक ही दिन आके पूरे हज़ार मांगेगा। तो ये अजम्पशन होती है बैंक की। तो फिर भी सिक्योरिटी के लिए बैंक कुछ एक पैसा जो है इसका वो अपने पास महफूज रखती है और बाकी का आगे लोन में दे देगी। तो वो जो परसेंटेज इस डिपॉजिट की वो अपने पास रखती है उसको रिजर्व रेशो बोलते हैं। ये रिजर्व रेशो कौन डिसाइड करता है कि बैंक्स कितना रखेंगी? ये RBI डिसाइड करता है, reserve bank of India, security के लिए, ताकि बैंक्स फेल ना हो जाएं। क्योंकि बैंक्स तो यही चाहेंगी कि ये जितना कम हो उतना बेहतर है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा देखिए अगर ये 200 होगा तो बैंक 800 रुपये आगे लोन में दे सकती हैं, ठीक है। और अगर ये ज़्यादा होगा 700 होगा तो बैंक 300 रुपया ही दे, 300 रुपया दे पाएगी। बैंक चाहेंगी ये कम हो तो RBI चाहेगी कि बैंक ऐसा इतना कम ना कर दें कि बैंक फेल हो जाए, तो इसलिए RBI सेट करती है। तो मैंने यहाँ अज्यूम किया कि मिसाल के तौर पे ले लीजिए 20% कि RBI ने एग्जाम्पल के तौर पे ले लीजिए 20% रुपया, 20% जो है कैश रिजर्व रेशो रखी हुई थी, तो हज़ार का 20% निकाला तो 200, तो 200 बैंक्स ने अपने पास महफूज रुपया जो है वो रख दिया कि कहीं मांगने आ गया ये ए बंदा तो इसको दे देंगे, और बाकी का बचा 800 रुपया, और ये 800 रुपया आगे ये लोन देगी। तो फर्ज कर लो इसने बी, एक शख्स था बी, उसको लोन चाहिए था तो उसको लोन दे दिया 800 रुपया। अब उसको भी ये लोन ज़रूरी नहीं है कि वो 800 का 800 घर लेके जाए, वो शुरू में उसको चेक बुक पे लिख के देगी कि तेरा 800 रुपया, तेरा जो अकाउंट है हमारी इसी बैंक में जिसका नाम बी है उसमें हमने 800 रुपया जमा करवा दिया है, और ये चेक बुक तू लेके चला जा, वो चेक बुक लेके चला जाएगा, 800 रुपया जमा हो गया। ज़रूरी नहीं है वो 800 रुपया पूरा आके मांगे, हाँ कुछ मांग सकता है, इसलिए सिक्योरिटी के तौर पर इस 800 का भी बैंक 20% यानी 160 अपने पास रख लेगी और 640 बच जाएगा, वो आगे फिर लोन में देगी। तो ये सिलसिला चलता रहेगा, ठीक है। और ये ऐसे ही चलता रहेगा जब तक के टोटल कितना अगर हम करेंगे ऐसे करते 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 तो टोटल आ जाएगा ये 5000। और ये टोटल डिपॉजिट देखो हज़ार रुपया बैंक्स के पास टोटल पैसा अभी तक कितना आया, सिर्फ हज़ार रुपया। बैंक के पास रुपया कितना आया है, सिर्फ और सिर्फ 1000। ये जो बाकी रुपया क्रिएट हो रहा है ये सिर्फ फिक्शनल है, ये सिर्फ खाते में क्रिएट हो रहा है, सिर्फ बैंक्स की कॉपीज में क्रिएट हो रहा है। असल में कैश कितना आया हुआ बैंक के पास, सिर्फ हज़ार, और खातों में उसने कितना क्रिएट कर दिया आगे, 5000, ठीक है। रिजर्व रेशो जो बैंक ने शुरू में अपने पास 200 रखा था, ये 160 तो सिर्फ ये, ये कैश में नहीं है, कैश तो 200 ही है, ये 160 तो सिर्फ खाते में चल रहा है, 128 सिर्फ खाते में चल रहा है, और ये करते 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 1000 रुपया हो जाएगा टोटल, ठीक है। जितना शुरू में कैश था वो पूरे का पूरा कैश इसने अपने पास रिजर्व में रख लिया और अपने पास ही रख लिया, और बाकी 4000 सिर्फ और सिर्फ खाते में लोन दिए जा रहा है। तो ये लोन क्रिएट हो गया, देखो ये क्रिएट हुआ कि 1000 रुपया कैश आया था, उससे इतना लोन उसने कितना 5000 क्रिएट कर दिया, जिसमें से 1000 अपने पास रखा और 4000 दे दिया। तो अगर न्यूमेरिकल आ जाए कि वन थाउज़ेंड डिपॉजिट है, ट्वेंटी परसेंट रिजर्व रेशियो है, तो बताइए कि बैंक जो है वो टोटल उसका डिपॉजिट कितना होगा, ठीक है। तो आपको ये बताना होगा, या पूछ सकते हैं, ये पूछ सकते हैं, ये कितना होगा। तो आप कैसे निकालेंगे, देखिए एक कंसेप्ट होता है मनी मल्टीप्लायर का, मनी मल्टीप्लायर का, ठीक है। अगर हमें कुछ मल्टीप्लायर निकल जाए, जैसे हज़ार को एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक हज़ार आएगा, हज़ार को दो से दो हज़ार, तो हज़ार को पाँच से किया तो पाँच हज़ार। तो ये अगर पाँच का पता हमें चल जाए कि ये पाँच जो है ये कैसे आता है, ठीक है, तो हम टोटल जो है वो निकाल सकते हैं। तो देखिए जो ये होता है ना रिजर्व रेशो, जैसे हमने अभी लिया ट्वेंटी परसेंट, इसका जो रिवर्स करो, इसका इन्वर्स करो, ठीक है, इसको वन के डिवाइड में ले जाओ तो हमारे पास मनी मल्टीप्लायर आ जाता है। तो मनी मल्टीप्लायर क्या आ जाएगा, one upon cash reserve ratio. तो वन अपान रिजर्व रेशो कितना है, ट्वेंटी परसेंट, तो वन अपान ट्वेंटी परसेंट, तो वो हो जाएगा हंड्रेड अपान ट्वेंटी, तो हंड्रेड अपान ट्वेंटी हो गया फाइव, तो हमें फाइव निकल जाएगा। इसी तरीके से अगर cash reserve ratio one ten percent होती तो आ जाता वन अपॉन टेन परसेंट, वो आ जाता hundred upon ten equal to ten. तो ये याद रखिए, अगर वन थाउजेंड डिपॉजिट है, ट्वेंटी परसेंट रेशियो है, तो फाइव मल्टी मनी मल्टीप्लायर आएगा तो five into thousand five thousand total deposit हो जाएगा। और आपको पता है जितना ये इनिशियल डिपॉजिट होता था उतना ही होता है क्या, रिजर्व रेशियो एंड पे होगा, तो फाइव थाउजेंड माइनस ये वाला डिपॉजिट माइनस कर देंगे और फोर थाउजेंड आपका लोन आ जाएगा, ठीक है। तो जो निकालना होगा वो आप निकाल सकते हो। इसी तरीके से अगर टेन परसेंट होता तो टेन परसेंट का अपना मनी मल्टीप्लायर कितना निकलता, वन अपॉन टेन परसेंट, यानी one upon ten upon hundred, वो आ जाएगा hundred upon ten equal to ten, तो टेन इंटू थाउजेंड आ जाता तो वो टेन थाउजेंड आ जाता। तो यहाँ हमारे पास थाउजेंड आता और यहाँ आ जाता नाइन थाउजेंड, ठीक है। तो ये आपको पता चल गया कि बैंक क्या करती हैं, कैश इनको आप हजार रुपया दोगे, ठीक है, ये उस पर सिर्फ खाते में इनके पास अपना वो हजार रुपया आखिर पे जाके अपने पास ही रख लेंगी, लेकिन चार हजार एक किस्म का फिक्शनल इसने पैसा क्रिएट कर दिया और वो लोन में दिए जा रही है। तो ये क्रिएटर ऑफ लोन है, ठीक है, इसको बोलते हैं credit creation, ठीक है। ये काम नॉन बैंकिंग financial इंस्टीट्यूशन नहीं करते, ये सिर्फ और सिर्फ बैंकिंग financial इंस्टीट्यूशन करते हैं। अगर इसमें कोई भी डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछना, ये चीज़ अंडरस्टैंड करनी बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, आगे दोस्तों हम पढ़ते हैं बैंकिंग इंस्टीट्यूशन। देखिए बैंकिंग इंस्टीट्यूशन हमने पढ़ ली अभी कि क्या होते हैं, अब बैंकिंग इंस्टीट्यूशन की टाइप क्या होती है, ठीक है। तो बैंकिंग इंस्टीट्यूशन की टाइप क्या होती है, एक सेकेंड, हाँ बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस की टाइप्स पहली क्या आ गई? Scheduled commercial banks ठीक है? तो ये scheduled commercial banks क्या होती हैं? देखिए शेड्यूल्ड मतलब किसी कोई शेड्यूल है, ठीक है, कोई लिस्ट है, उसमें इन बैंक्स का नाम है, इसलिए scheduled commercial banks बोलते हैं। ये बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस की फ़र्स्ट टाइप। अभी हम क्या पढ़े? देखो financial इंस्टीट्यूशन हमने पढ़े, हमने उनका टाइप्स पढ़ी, एक बैंकिंग और एक नॉन बैंकिंग। तो बैंकिंग को हमने ये पहले इस चीज़ को एक्सप्लेन किया, मैंने इतनी बड़ी आपको ये टेबल बना के। अब ये बैंकिंग पढ़ रहे हैं, नॉन बैंकिंग आगे जाके पढ़ेंगे। तो बैंकिंग कितने टाइप के होते हैं? तो पहला टाइप उसका आ गया scheduled commercial banks. इस पे क्वेश्चन आ चुका है UPSC पे भी, बाकी exam में भी आ चुका है और आगे भी आ सकता है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो scheduled commercial banks क्या होंगी? ये वो बैंक्स होती हैं जो RBI एक्ट 1934, RBI एक्ट ये एक पार्लियामेंट के द्वारा एक एक्ट पास किया हुआ है, उस एक्ट में बहुत सारे शेड्यूल्स होते हैं और उस एक्ट के सेकंड शेड्यूल्ड में, जो उसका सेकंड शेड्यूल है, उस शेड्यूल में जिस बैंक का नाम होता है उसको बोलते हैं scheduled commercial bank. अब भाई कोई भी बैंक क्या अपना नाम उस शेड्यूल में डलवा सकती है? नहीं, उसके लिए दो कंडीशंस होती हैं। तो ये कंडीशन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये इसी पे क्वेश्चन आया था और आ भी सकता है आगे। तो पहली कंडीशन क्या है कि जो पेड अप कैपिटल है वो पाँच लाख से कम नहीं होनी चाहिए। पेड अप कैपिटल और जो फंड बैंक कलेक्ट करती है वो पाँच लाख से कम नहीं होना चाहिए। अब ये पेड अप कैपिटल क्या होता है ये डिटेल में आगे पढ़ेंगे। आज अभी इतना आप याद रख लो कि बैंक को अगर पैसा चाहिए होता है तो वो शेयर्स बेचती हैं प्राइमरी मार्केट में। ये प्राइमरी मार्केट क्या होगा आगे पढ़ेंगे। और उसके बदले में इन्वेस्टर्स, वो जो शेयर होल्डर हैं वो शेयर लेके बैंक्स को इन्वेस्ट करते हैं कैपिटल, ठीक है। तो वो कैपिटल जो बैंक के पास आती है उसको बोलते हैं पेड अप कैपिटल, वो पाँच लाख से कम नहीं होनी चाहिए, ये कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। दूसरा, बैंक किसी ऐसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए जो बुरे तरीके से उसके जो डिपॉजिटर्स हैं उसके इंटरेस्ट को कंप्रोमाइज करे। ऐसा नहीं होना चाहिए कि बैंक्स जो है डिपॉजिटर का पैसा ले डूबे, कोई ऐसा काम, कोई ऐसा खतरनाक काम जैसे हेज फंड्स होते हैं, ये आगे हम पढ़ेंगे, रिस्की कोई काम ना करे। तो इस अगर ये दो चीज़ें बैंक सेटिस्फाई करती है तो वो scheduled commercial bank होगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही काफ़ी। आप हमें ज़रूर बताएँ आपको ये वीडियो कैसी लगी, समझ आया कि नहीं, कहीं से कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो।